यह cost of 4 pens, 6 notebooks and 9 files is 305, ठीक है? तो एक equation आप बना सकते हो इससे, 3 pens, 4 notebooks, 2 files दिया हुआ है, अब आप से पूछने हैं कि 5 pens, 8 notebooks और 16 files की value बता दिया, मतलब कहने का मलब इन्होंने 2 equation दी, 2 equation में इन्होंने notebook, pen और file के combinations का हमें दिया, और फिर एक नया combination पूछने है, कोई equation नहीं लि यहां कैसे आ सकता है, तो थोड़ा सा logic लगा होगी, 16 अगर लाना है, तो इसको बढ़ा करो, 2 से गुणा करेंगे तब बढ़ा हो जाएगा, यह 18 हो जाएगा, और इसको 2 minus क्या तो कितना है, 16 हो रहा है, ठीक है, लेकिन बाकी चीज़ें भी check करते हैं, कि ऐसा हो रहा है, 6 times 2 कितना हुआ, 12, 12 minus 4 कितना हुआ, 8, yes आ रहा है, 4 times 2 कितना हुआ, 8 minus 3 कितना हुआ, 5 रहा है, यानि इस expression में 2 से गुणा करके इसको minus कर दो, आगे answer, 5 pen, 8 notebook, 16 file का, तो कितनी बढ़ा होई यह, 610 minus 145, हो गया कितना, 465, इतना आसान सा वाल था, कोई question बनाने लगी, जब ज़ लोग दिमाग का इस्तिमाल करके कर सकते हैं, यहां बहुत सही से सोचनी की जरूरत है आपको, ज़्यादा दिमाग खर्चा नहीं करना है, बचा के रखो, आगे जीवन में काम आएगा, ठीक है, बस इतना आसान सा लाजिक था कि 16 कैसे बनेगा, 9 को बढ़ा करके कुछ, इस